अच्छा जी देखें, centripetal acceleration जब भी कोई body हम center से force लगा के rotate करते हैं तो during the rotation, the duration is change which change the velocity and when the velocity is changing, it means acceleration is produced चूँकि ये acceleration center से लगने वाली force की वज़े से होती है इसलिए हम इसको centripetal acceleration का नाम देते हैं आप और हम सब जानते हैं कि centripetal acceleration जो है वो v square upon r के बराबर होता है metric में इसका proof नहीं है बलके वो आपको ये बोलते हैं जी अगर velocity double हो तो acceleration ये होगा और radius ज्यादा हो तो acceleration कम होगा वगेरा वगेरा लेकिन अभी first year में हम इसको mathematically प्रूफ करते हैं कि वाकी a c बराबर होता है v square upon r बाह समझ में आरी है बेटा अच्छा इसके लिए हम क्या करते हैं इसके लिए हम सबसे पहले consider करते हैं एक circle तो प्रूव पूव फॉव ओर्मूला तो ये को सिदर अबरी moves in a circle of radius R let V be the velocity of the body at point A in time T I जो मैंने बताई यह भी डाग्राम बनाऊँगा फूरस समझ में आजाएगा लेकिन मैं पेरे तोड़ा सा उसकी description लिकूँ ताकि समझ में असानी हो after delta T time let the body be at point B we are its final velocity is V prime V prime आप इसको VF भी कह सकते हैं लेकिन मैं इसको V prime का नाम देता हूँ हाँ end time TF as you in the figure बेलकुल गोर से देखें ये मेरे पास कोई circle है ये इसका center है ये इसका radius है ये इसका radius है टी आई लेकिन जब time कितना बना जब time बना उसका डिल्टा T time के बाद यहाँ पर final velocity तो यहाँ पर इसकी जो velocity है V ये है V prime बास समझ में आ रही है कोई गबला तो नहीं है बिलकुल दुबारा जो बताया वो दुबारा आपके साथ share करना चाहता हूँ फर्स करें शेर दिल इस circle में rotate कर रहा है जब वो इस point A पर मुझूद होता है उस वक्त उसका time TI और velocity V है लेकिन डिल्टा T time गुजरने के बाद हो किसी point B पर पहुंचता है जहाँ पर उसकी final velocity V I है और इसका time है T F बास समझ में आ रही है किसी को कोई doubt है बिलकुल नहीं है आप V F का नाम देतो मैंने इसको V prime का क्योंकि बुक में V prime इस्तिमाल होता है तो आप बुक की जो terminology है उसको use करो आप V prime बास समझ में final आप VF बोल ने मुझे कोई इतराज नहीं है उनको भी इतराज नहीं होगा लेकिन आप के पास एक option है अब जरा मुझे ही बताईए मैं इसको नाम देना चाहता हूँ लेकिन नाम से पहले मैं एक diagram के अंदर तोगा से changes करना चाहता हूँ और वो changes यह है मुझे एक बात बताईए अगर मैं इसको पीछे की तरफ ड्रा कर दूँ अगर इसको मैं पीछे की तरफ ड्रा करूँ तो यकिनां यहां मिले गा या नहीं मिले गा और देखे अगर मैं इसको आगी की तरफ लेके जाऊं तो मुझे बत बताईए क्या यह आपको एक दुबारा triangle मिला और याद रखिए यह जो triangle आपको मिला यह इस वाले triangle के बराबर ही होता है अगर्चि यहां इनका जो front side है यह curve है curve आर्क A B लेकिन अगर इस B को कम कर दिया जाए तो यह triangle इस triangle के बराबर हो जाता है बास समझ में आ रही है अच्छे जी देखे इस वक्त मेरे पास दो triangle है A का center है O और इसका center है O prime यह है मेरे पास A तो यह वाला मेरे पास है A prime इस triangle का यह वाला इसा B तो इस triangle का यह वाला इसा B prime किस्व के इतराज नहीं होना चाहिए भई यह angle जतना होगा उतना ही यह angle भी होगा मतलब यह triangle इस triangle के concurrent है बराबर है बराबर हो तो मैं आगे कुछ हिसाब किताब करूँगा ठीक है भई तो मैं लिकूंगा out from the figure we have two triangles that is A, O, B and A-O-B- इतराज नहीं है बिलकुल नहीं है अभी हो जाएगा इतराज मेटर किस-किस ने किए पड़ा भी है के नहीं आप मैंसे किस-किस ने ratio theorem के बारे में पढ़ा है basically ये एक application है theorem का किसी ने भी नहीं पढ़ा होगा बाराल नहीं भी पढ़ा कोई मसला नहीं मैं अपना काम निकालने के लिए आपको एक example के तोर पर कुछ सिकाना चाहता हूँ ये मेरे पास A, B, C है ये मेरे पास X, Y, Z है दो ट्राइंगल हो गए के नहीं अगर ये दोनों ट्राइंगल concurrent हैं तो ratio theorem को हम यू इस्तिमाल कर सकते हैं ये लेके A, B, divided by B, C ये लाजिमन बराबर होगा इस divided by इस इससे कहते है ratio theorem यानि एक ट्राइंगल की जो दो साइडों का ratio होगा वो दूसरे ट्राइंगल के दो साइडों के ratio के बराबर होगा मैं मजीद इसके डिटेल में नहीं जाना चाहरा है बस जहां हमें कुछ इससे फाइदा उटाना है हम उटाएंगे अब आपके ट्राइंगल नगर आ रहे ना A, B, C लेकिन ये कब होगा पता है ये अब दोनों ट्राइंगल congruent हो और उस congruent के लिए भी rules है वो angle wise हो बहुत सारे हैं A, A S, S, S वाले A, S, A S, A, S या H, S बहुत सारे आपने मेटर्क में की हैं हमें उन की तरफ जाना नहीं चाहिए मैंने ये final कर दिया कि ये जो triangle है ये इस triangle के बराबर है मैं दोनों triangle आपस में तोड़ा सा अलग-अलग बनाना चाह रहा हूं ताकि आपके समझ में आ जाए ये triangle में यहां पर यूँ बनाना चाह रहा हूं Is it delta V? This is V This is V prime This is B prime Sorry, this is A prime This is B prime This is O prime and this is the angle बोलिए सभी क्या मैंने? ट्राइंगल जो बना है उपर वाला ये वाला ये यह है बात समझ में आ रही है तो मैं ratio theorem इस्तिवाल करूंगा तो ratio theorem के इसाब से इस का सामने वाला side कों सा है भाई? इस triangle का सामने वाला side कों सा है? A into B तो मैं लिख सकता हूँ A, R, C of A, B divided by इसी triangle का ये वाला side कितना है? O into A जैसे मैंने यहाँ पर this side divided by this तो इसमें भी मैंने क्या क्या? this side divided by this side चलेगा? जो मैंने बताया है मैंने वही क्या अब इस triangle में भी यहाँ पर मैंने सबसे पहले सामने लिया था तो इसके अंदर भी मैं क्या करूँगा? सामने वाला लूँगा तो यह रहा A प्राइम, B प्राइम अच्छा इसका सामने वाला लिया था तो नीचे वाला कंसिडर हुआ था अब इसमें भी सामने वाला लिया तो नीचे वाला ही consider होगा ये वाला ये कितना है O A प्राइम किसी को भी इतराज हो तो मुझे बताएं मैंने जो सिका है मैंने वही चीज deck to use किया है दुबारा triangle की तरफ आता हूँ क्या इस triangle में ये side divided by ये side तो इसमें भी ये side divided by ये side इसमें सामने वाला इसमें भी सामने वाला इसके सामने के साथ वाला इसके सामने भी साथ वाला शेयर दिल अब आगे चले A, R, C A, B तो अपनी जगा लगाया मैंने लेकिन नीचे O, A की जगा मैं R लगा सकता हूँ बोलिए O, A किसके बराबरे आर, radius, लगा दिया और देखे, ऑ, देखए, ब्डेश, डिल्टा बी के बराबर है ये डिल्टा बी लगा दिया और देखे, wanna aड़ क्या बी के बराबर है लगा दिया बोलिए कोई गबला तो नहीं हुआ इस r को, इस r को यहां लेक्या हूँ यह देखें, A, R, C, A, B, बराबर है, R, डिल्टा V, डिवाइड़ बाई V, किसी को इतराज है, अब जरा गोर से देखें, पर कोई कमाल करने वाला हूँ, A से लेकर B तक यह रास्ता सीधा तो नहीं है न, कर्व है, इसलिए तो हम A, R, C लिखते हैं, आर्क, यहनि टुकड़ा, कर्व है कर्व, मुझे बताईए, अगर टाइम बहुत कम हो जाए, फर्स करें A से लेकर B तक उसने चार गिंटे लगाए हैं, अगर दो गिंटे हो जाए तो यह दर्मयान में आजाएगा, चार गिंटे में A से B तक हैं, अगर दो गिंटे लें तो दर्मयान में, A गिंटा लेगा तो उससे, उससे कम लेगा तो उससे, यहां तक कि टाइम बहुत कम हो जाए, तो B A के बहुत करीब हो जाएगा, बास समझ में आरी है, मैं लिखता वेरी समाल देन पॉइंट बी वेल बी वेरी वेरी क्लोस्ट टू पॉइंट ए अब मुझे एक बात बता है जमीन गोले के नहीं चलो गोले या नहीं है अलेप्टिकल तो है ना आपका गर गोले क्या में मुझे बात गोले क्या क्यों भई इसलिए कि ये जमीन का बहुत चोटा हिस्सा है तो जब भी एक एक करीब हो जाएगा तो कर्व खतम हो जाएगा स्टेट लाइन हो जाएगा बात समझ में नहीं आई मैं एक मिसाल देखो ये क्या है कर वे दो टुकड़े कर दो अब भी कर वे अब भी कर वे बताओ इस दोनों के दर्मियान क्या ये कर वे क्या स्टेट लाइन तो जब डिल्टा टी बहुत स्माल हो तो भी एके बिलकुल करीब हो जाएगा और ये जो अर्क अबी है इट बिकम्स अस्टेट लाइन एन ए और सी एन ए और सी अफ ए बी बिकम्स अस्टेट लाइन और आपको मालूम होना चाहिए इस्टेट लाइन जो है उसका फर्मूला क्या है एस बराबर वे टी तो मुझे बताईए इसकी जगा मैं ये लगा सकता हूं के नहीं लगा दिया वे डिल्टा टी बराबर आर डिल्टा वी डिवाइड बाई वी एतरास तो नहीं है भई अब ज़रा ये वी इसके लिए लाओगा तो वी स्क्वेर हो जाएगा ये वी इदर लाए तो वी स्क्वेर हुआ और ये डिल्टा टी इस डिल्टा वी के नीचे लगा दिया और ये आर इसके नीचे ले आया एतरास तो नहीं हुआ देखो इस वी को इसके साथ ले आया स्क्वेर हुआ डिल्टा टी वी की जगा ले आया डिल्टा टी हुआ, इसके साथ जो गोद में आर है, आर उसके नीचे लेके चला गया अब बताओ, मैंने डिल्टा टी के बारे में कुछ बताया है जी, क्यों नहीं बताया, मैंने बताया, कि इट इस वेरी वेरी स्माल तो लिमिट का तरीका है, दोनों तरफ लगाएंगे और क्या ये एंस्टिंटीनिस एक्सिलरेशन है के नहीं है बोलिए, ए, आ, आ, इ, इ, अ, और याद रहें कि यही सेंट्रिपिटल एक्सिलरेशन का काम करके दे रहे बतावाय के नहीं, बोलिए, अब आप कहेंगे सर यहां से तुमने गाइब कर दिया तो मैं आपका एक ही जवाब दूँगा, कि अगर यहां डिल्टा टी होता, उसकी जगह में जीरो लगाता लेकिन चुके डिल्टा टी नहीं है, तो इसलिए मैं इसको खतम करने का मजाज हूँ यह आप लिमिट चिप्टर नमबर वन में पढ़ेंगे, सेकंडियर की मैतेमेटिक्स में लिमिट खतम करने का तरीका होता है, कि जहां डिल्टा टी नज़र आए, वहां जीरो लगा दो पिर आप कहेंगे, सर, यहां डिल्टा टी तो है, जीरो क्यों नहीं लगाया? तो मैं आपको जवाब दूँगा, बेटा, इस पूरे की डिफिनीशन ही ये है यसलिए इसको लगाने की ज़रूरत नहीं है, यह पूरा डिफिनीशन ही, किसकी? instantaneous acceleration, और यहां पर जो acceleration है, वो क्या है? instantaneous acceleration as act as a centripetal acceleration बात समझ में आ रही है, so I can say that AC is equal to V square over R, which is the required equation, is it clear? डने जी? तो आसा, hard है, but not difficult प्रिफिल्ट